Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के मैथ्स की Theorem Series, क्योंकि मैथ्स का सिलेबस तो हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। मैथ्स की जो Theorem Series है इसमें ऑलरेडी हम लोग दो चैप्टर कवर कर चुके हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो थर्ड चैप्टर है और fourth chapter pairs of straight line. इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं जो आपके मैथ्स वन का चैप्टर नंबर फाइव है वेक्टर्स। ये जो वेक्टर चैप्टर है इसके अंदर बहुत सारे थियरम है, इसका वेटेज भी बहुत ज़्यादा है। तो इसके अंदर मैं मैक्सिमम सारे के सारे जितने भी थियरम्स है सब की सब बताने की कोशिश करूंगा। जो इंपॉर्टेंट है वो तो बताऊंगा ही, बोर्ड में जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स में, बट उसके साथ जो छोटे मोटे थियरम्स है वो भी आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ओके। और अगर आपने पिछले जो थियरम्स है चैप्टर्स के वो नहीं देखे तो वो भी देख लो। और ऑलरेडी मैं ट्वेल्थ का जो नया सिलेबस कंप्लीट करके रख चुका हूँ, प्लेलिस्ट में आप जाके सब कुछ सीख सकते हैं। तो चलो वेक्टर का पहला थियरम देखते हैं। ये जो चैप्टर है वेक्टर्स, इसके अंदर बहुत सारे थियरम्स है जो हम करेंगे। और सबसे पहला जो थियरम आपकी बुक में दिया गया है थियरम नंबर वन। ये जो थियरम है ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बोर्ड के एग्जाम के पैटर्न में जो थियरम्स आते हैं क्वेश्चन पेपर में उस हिसाब से ये उतना जो इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी छोटा सा इसका प्रूफ है वो जरूर देख लेते हैं। लेकिन जो इसके बाद जो सेकंड कराऊंगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर क्या थियरम है देखो, two non zero vectors A bar and B bar are collinear. सबसे इंपॉर्टेंट है थियरम को पढ़ना, उसको समझना। क्वेश्चन जब पेपर में आएगा तो थियरम इस तरह से बड़े बड़े लिखे होते हैं, बच्चे डर जाते हैं पढ़ के ही, अरे बाप रे ये कैसा, इसका प्रूफ क्या होगा। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि जो थियरम्स के प्रूफ बहुत छोटे होते हैं, ओके। फिर से देखो, two non zero vectors A bar and B bar, मतलब समझो कि ए बार और बी बार नॉन जीरो है, मतलब जीरो वेक्टर नहीं है, ओके, इसकी कुछ ना कुछ तो मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन है। आर कोलिनियर, और ए बार और बी बार दोनों वेक्टर कोलिनियर है, okay. If if and only if, यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इफ एंड ओनली इफ। यहां पर बाई कंडीशन दिया हुआ है लॉजिक में जो आपने सीखा था, if and only if there exist scalars m and n, m और एन स्केलर होना चाहिए, at least one of them is non zero, m और एन में से दोनों एक साथ जीरो नहीं होना चाहिए, कोई एक तो नॉन जीरो होना चाहिए, एम या तो n, such that M A bar plus N B bar is equal to zero bar. यानी कि ये कंडीशन आनी चाहिए, एम और एन, एम और एन दो स्केलर्स है, स्केलर है मतलब वो वेक्टर नहीं है, उसका कुछ तो मैग्नीट्यूड है, वैल्यू है, नंबर्स है टू थ्री फोर फाइव इस तरह से। M A bar plus N B bar is equal to zero bar होता है, ये ये कंडीशन है। यहाँ पर जो ए बार और बी बार है ये दोनों नॉन जीरो वेक्टर्स है और कोलिनियर है। अब सबसे इंपॉर्टेंट है इफ एंड ओनली इफ. अगर लॉजिक की बात करेंगे तो लॉजिक में आपने क्या सीखा था कि P If and only if Q अगर होता था, याद करो क्या था, तो इसको हम ऐसे लिखते थे P if P then Q and and if Q then P, यानी बाई कंडीशनल, P होगा तो Q होगा एंड Q होगा तो P होगा। यानी क्या कि यहाँ पर हमें जो प्रूफ करेंगे दो पार्ट करेंगे, तो एक तो ओनली इफ पार्ट रहेगा और एक इफ पार्ट रहेगा। ओके, यहाँ पर एक इस तरह से करेंगे कि अगर कोई दो नॉन जीरो वेक्टर से ए बार और बी बार जो कोलिनियर है तो ये आना चाहिए। ओके, और उल्टा करेंगे कि अगर ये दिया है तो इससे उल्टा रिवर्स आना चाहिए, कन्वर्स। तो कैसे करना है देखो, यहाँ पर प्रूफ लिखता हूँ। सबसे पहले प्रूफ हम लिखेंगे यहाँ पर two non zero vectors A bar and B bar, तो यहाँ पर लिखेंगे A bar and B bar are collinear vectors. हम हटा देते हैं यहाँ से कोलिनियर वेक्टर्स। हमारे पास दो वेक्टर्स है, दोनों कोलिनियर है, ए बार और बी बार दोनों कोलिनियर वेक्टर्स है। ऐसा जब भी होता है तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं कि जैसे A bar is equal to T into B bar. आपको पता ही है कि जब भी दो वेक्टर्स कोलिनियर होते हैं तो वो एक दूसरे को लीनियर कॉम्बिनेशन में या स्केलर मल्टीपल मल्टीपल के फॉर्म में हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब हमें ये लाना है कि अगर ए बार और बी बार कोलिनियर वेक्टर है तो M A bar plus N B bar is to zero आना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, ए बार और बी बार को इस तरह से रिप्रेजेंट किया। यहाँ पर टी क्या है, T is a scalar, T एक स्केलर है। फिर क्या करते हैं, टी बी बार को यहाँ पर लाते हैं तो ये हो जाएगा A bar minus T B bar is equal to zero. But लाना क्या था, M A bar plus N B bar. अब यहाँ पर करो कि let M is equal to one and N is equal to minus T. मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो ए बार के साथ कुछ नहीं है तो समझो वन है, सो ये वन की जगह पर मैं एम कंसिडर करता हूँ, स्केलर एम, फिर ए बार, फिर ये जो माइनस टी है उसकी जगह एन लेता हूँ, जो माइनस टी है उसकी जगह एन प्लस एन, और ये B bar is equal to zero. और यहाँ पर ये वेक्टर लेना पड़ेगा क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में इक्वल के पहले वेक्टर्स हैं तो राइट हैंड साइड में भी वेक्टर होना चाहिए। सो आपको जो लाना था वो आ चुका, बहुत छोटा प्रूफ है, बस इतना ही है। देखो क्या था कि दो नॉन जीरो वेक्टर्स थे ए बार और बी बार, ओके, और वो कोलिनियर थे। तो कोई भी दो वेक्टर्स अगर कोलिनियर है, कोलिनियर है तो हम कैसे लिखते हैं कि जो पहला वेक्टर है दूसरे वेक्टर के लीनियर कॉम्बिनेशन में होगा, स्केलर मल्टीपल होगा, मतलब A bar into T B bar, T जो है स्केलर है। अब हमने क्या किया, टी बी बार को इस तरफ लाया तो माइनस टी बी बार हो गया, is equal to zero bar. Zero bar क्यों, क्योंकि इधर वेक्टर है तो इस साइड भी वेक्टर होना चाहिए। ए बार के कुछ नहीं, पहले कुछ नहीं है तो वन समझ लो, बी बार के पहले कुछ नहीं है तो अरे कुछ है माइनस टी है, ठीक है। सो अब ए बार के पहले जो वन था उसको एम रख देते और माइनस टी को एन, और वो चीज़ यहाँ पर लिख देते, जिससे ये आ गया। तो हमने क्या किया कि जो दो non zero vectors A bar B bar collinear है तो हमें दो स्केलर मिले एम और एन, ये दो स्केलर थे, ओके। और M A bar plus N B bar equal to zero bar हमने लाया। अब ये जो था इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं प्रूफ में ओनली इफ पार्ट, यानी कि देखो यहाँ पर इफ एंड ओनली इफ है, तो जो ओनली इफ वाला कंडीशन था कि ये होगा तो ये होगा, A bar B bar non zero vectors collinear है तो ये होगा, वो कर दिया, ओनली इफ पार्ट का प्रूफ देखा। अभी दूसरा प्रूफ देखते हैं इफ पार्ट। इफ पार्ट मतलब क्या कि कन्वर्सली, यानी इफ, इफ मतलब कि उल्टा, M A bar plus N B bar अगर दिया है तो फिर हम ये कोलिनियर भी ला सकते हैं। सो हम ऐसे लिख सकते हैं if part M A bar plus N B bar is equal to zero bar, मतलब उल्टा कर रहे हैं अभी। पहले क्या था, ए बार और बी बार कोलिनियर था तो उससे हमने ये लाया था, अब उल्टा करके देखते हैं, ये दिया है तो ये भी आना चाहिए। जैसे मैंने बताया ना P if P then Q, तो क्यू देन पी। तो कैसे कर सकते हैं, देखो यहाँ पर हम सिंप्लीफाई करते हैं, एम ए बार ये जो एन बी बार है उस साइड लेके जाओ, तो ये एन बी बार गया तो जीरो बार के साथ मिलके ये हो जाएगा minus N B bar, zero bar हट जाएगा। अब ये जो एम ए बार है यहाँ पर हम लिख सकते हैं A bar is equal to M into है, इस तरफ गया तो माइनस एन अपॉन एम इस तरह से किया, और ये बी बार है ऑलरेडी तो एन के साथ एम डिवाइड हो गया। फिर A bar is equal to ये पूरा जो है स्केलर है, नंबर है, उसको हटा के टी लिख सकते हैं, टी बी बार, और यहाँ पर लिख सकते हैं कि where where T is equal to minus N upon M, इस तरह से हम लिख सकते हैं। ओके, ये रिप्लेस कर दिया। अब A bar is equal to T B bar है, तो therefore A bar and B bar are collinear vectors, A bar and B bar are collinear vector. तो क्या था, two non zero vectors A bar and B bar are collinear, तो ए बार और बी बार कोलिनियर ला दिया हमने। अच्छा यहाँ पर एक था at least one of them is non zero, तो एम और एन में से ना देखो ये एम अपॉन में है, तो ये डिनोमिनेटर एम यहाँ पर ले सकते हैं कि इफ ऐसे लेते हैं, if M is not equal to zero, ये एम अपॉन में है ना, इसको जीरो मत ले लो, अगर ये जीरो हुआ तो ये इन्फिनिटी हो जाएगा, इन्फानाइट हो जाएगा, जो स्केलर है इन्फानाइट हो जाएगा। तो ये कभी भी अपॉन में जो डिनोमिनेटर होता है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ऐसी कंडीशन। तो यहाँ पर क्या हो गया, हमको ये भी मिल गया at least one of them is non zero, तो एम और एन में से एटलीस्ट एक जो एम है वो नॉन जीरो, जीरो नहीं होना चाहिए क्योंकि वो डिनोमिनेटर में आ रहा है, नहीं तो इन्फानाइट वैल्यू हो जाएगी। सो हमने क्या किया, ए बार और बी बार अगर कोलिनियर है तो उससे ये रिलेशन ला के दिखाया, और अगर ये रिलेशन दिया है तो उससे वापस से ए बार और बी बार जो है कोलिनियर वेक्टर ला के दिखाया। तो देखो कितना सिंपल है, इसको दो पार्ट में कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ अभी आगे जो थियरम्स है इस तरह से इफ एंड ओनली इफ जब भी दिया होगा तो दो पार्ट करेंगे, कन्वर्सली भी करेंगे। तो ये मोस्ट ऑफ एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, रेयरली अगर पूछा गया तो फिर भी कैसे अपने बुक में है तो अपने को सीखना चाहिए। इसके बाद का जो थियरम है वो हम देखते हैं, इसको कॉपी कर लो। अभी जो थियरम बताऊंगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
Second theorem, theorem number 2, let A bar and B bar be non-collinear vectors. A vector R bar is coplanar with A bar and B bar if and only if there exist unique scalars T1 and T2 such that R bar is equal to T1 A bar plus T2 B bar. अब देखो क्वेश्चन नंबर 1 मैंने कहा कि ज़्यादा एग्जाम में पूछा नहीं गया है और बहुत छोटा है, बट किसी को भी छोटा नहीं समझना चाहिए, हो सकता है कि वो भी इस साल पूछ लिया जाए। ओके, अब अगर आपको थियरम नंबर 1 समझा रहेगा तो थियरम नंबर 2 और अच्छे से समझेगा, क्योंकि उसका ही उसी की तरह थोड़ा सा एडवांस है। अब जैसे ये थियरम है, ये इंपॉर्टेंट थियरम है, क्यों मैं ऐसे बोल रहा हूँ, because ये थियरम, अ, जुलाई 2019, अभी 2020 चालू है, पिछले साल जो रिपीटर एग्जाम हुई थी जुलाई की, उसमें पूछा गया था। इसके पहले मार्च 2013 में पूछा गया है। तो इस तरह से कुछ कुछ बार ये थियरम पूछा गया और हम बोल नहीं सकते कौन सा थियरम आएगा कौन सा नहीं आएगा, हमें सब थियरम करके रखना है, किसी को भी छोटा नहीं समझना है। हाँ, इसका प्रूफ बहुत आसान है, अभी मैं सिखा दूंगा तो आपको आसान लगेगा। थियरम नंबर 1 जैसे किया उसी तरह से इसको भी करेंगे। पहले समझो, let A bar and B bar be non collinear vectors. Non collinear vector मतलब ए बार और बी बार एक ही लाइन में नहीं है, दो अलग अलग वेक्टर्स है, नॉन कोलिनियर है। और vector R bar is coplanar with A bar and B bar. Suppose इस तरह से दो वेक्टर है, ए बार और बी बार है, ठीक है, ये ए बार और बी बार दो वेक्टर है, एंड सपोज यहां से एक तीसरा आर बार है जो कोप्लेनर है, ये दोनों के साथ एक ही प्लेन के अंदर है कोप्लेनर। देखो इस तरह से एक ही प्लेन के अंदर है, समझ में आ रहा है आपको, दिखाई दे रहा है ना? हाँ, अच्छा ये ऐसे करते हैं, अब दिख रहा होगा, ग्रीन कलर ले लेना। पहले समझो ये था ए बार और बी बार दो वेक्टर है, दोनों वेक्टर है नॉन कोलिनियर वेक्टर है। नॉन कोलिनियर मतलब कि एक ही लाइन में नहीं है, ये कोलिनियर होता है, पैरेलल होगा तो भी कोलिनियर बोल सकते हैं, बट नॉन कोलिनियर मतलब एक लाइन में नहीं है, इस तरीके से, ठीक है। और एक तीसरा वेक्टर है जो इनके साथ कोप्लेनर है, जो आर बार है। इस तरह से तीनों वेक्टर अलग अलग डायरेक्शन में, कोलिनियर नहीं है बट एक ही प्लेन में है, एक ही प्लेन के अंदर है, ध्यान से समझो इस तरह से। आगे now if and only if, ये काफी इंपॉर्टेंट है, देखो if and only if part, if and only if, if part है एंड ओनली इफ पार्ट है, दो पार्ट है। देयर एग्जिस्ट यूनिक स्केलर, ये तीसरा पार्ट है कि जो स्केलर्स टी वन और टी टू है, यहाँ पर टी वन टी टू ये स्केलर्स है और दोनों स्केलर्स यूनिक होने चाहिए, यानी कि अगर वहां पर कुछ और भी रख देते हैं तो उसकी वैल्यू वही रहनी चाहिए, बदलना नहीं चाहिए। तो इसको हम प्रूफ करते हैं, जैसे अभी फर्स्ट वाला किया था वही तरीका है प्रूफ करने का। आओ चलो इसका प्रूफ देखते हैं। यहाँ पर ये जो ए बार और बी बार है, ये वेक्टर लाके ये दिखाना है। सबसे पहले सबसे पहले हम ओनली इफ पार्ट कर रहे हैं, ओनली इफ पार्ट, फिर इफ पार्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर बोला है ना if and only if part को नर्स भी करना पड़ेगा। सो इसके लिए ए बार और बी बार शो करने के लिए एक वेक्टर हम ऐसे ले लेते, ये ओ ए इस तरह से वेक्टर है, एक दूसरा वेक्टर लेते ओ बी, ठीक है। अब यहाँ से ऐसे मान लेते हैं ना कि जो ये ओ ए है, ओके, सो प्रूफ क्या है, ओ ए, लेट ए बार जो वेक्टर है is along ओ ए, ये जो ओ ए है उसके अलोंग ए बार है, एंड जो दूसरा बी बार है that is along O B, ये जो ओ बी है उसके अलोंग बी बार है। अभी एक आर बार लेते इस तरह से, ओके, इसको हम कुछ नाम दे सकते हैं, पी नाम दे सकते हैं समझो, okay, and let R bar is along O P, इस तरह से हमने ले दिया। ये आर बार है सपोज, ये आर बार। अब क्या करते हैं देखो, यहाँ पर कोई एक पॉइंट लेते, सपोज ये जो पॉइंट पी है वो यहीं पर ले लेते, इस पॉइंट से ना एक पैरेललोग्राम बनाते। पैरेललोग्राम कैसे, ये जो लाइन है सपोज इस लाइन को मैं और थोड़ा सा उठा के बनाता हूँ इस तरह से, ऐसे थोड़ा सा अच्छे से बनना चाहिए डायग्राम। और इस लाइन को भी चेंज करता हूँ, सपोज मैं ये जो सेंटर है यहाँ से और एक वेक्टर बना, तो सपोज यहाँ पर एक पॉइंट है P, okay, और ये जो OP है उसको हमने आर बार लिया, जैसे मैंने यहाँ बताया let R bar is along OP, okay. So अब क्या होगा देखो, R bar is along OP। अब क्या करो, ये जो है ना इसके पैरेलल इस P पॉइंट से एक सेगमेंट ड्रॉ करो इस तरह से, ये इसके पैरेलल, और ये जो है इसके पैरेलल एक करो, ये इस तरह से ड्रॉ करो। तो अब सपोज ये पॉइंट M है और ये पॉइंट N है। टेक्स्ट बुक में जो चीज़ें दी है वही मैं बता रहा हूँ, टेक्स्ट बुक फॉलो करना, ओके। सो यहाँ से अब ये क्या हो गया देखो, ये और ये पैरेलल है, ये और ये पैरेलल है। यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि OM, okay, OM bar is equal to, देखो ये जो OM है वो A के ऊपर है, ये जो OA है उसको हमने क्या नाम दिया था, A बार। जो पूरा O, A, OA है, OA उसके अलोंग भी A बार है, बट सिर्फ OM की बात करेंगे तो OM क्या होगा, पूरे A बार का सपोज कोई एक पार्ट है T1, T1 एक स्केलर दे देते, पूरे A बार का एक हिस्सा है तो उसमें T1 लगा दिया स्केलर। एंड ये जो ON है, ON, ON बार क्या हो जाएगा, पूरा जो OB है, OB के अलोंग क्या है, B बार है, OB के अलोंग B बार है, OB के अलोंग, बट उसका एक हिस्सा है ON, सो ये B बार है, इसमें T2 दे दिया एक स्केलर, सो T2 हम लिखेंगे where T1 and T2 are scalars. अब याद करो 11th स्टैंडर्ड में आपने जो है वेक्टर सीखा था, parallelogram law of vector addition. वो क्या होता था, हम यहाँ लिखते हैं by parallelogram law of vector addition. तो इसमें आपको याद होगा हम ऐसे करते थे कि अगर ये पैरेललोग्राम लॉ है तो जो डायगोनल होता है स्टार्टिंग फ्रॉम ओरिजिन, यहाँ जीरो से जो इनिशियल पॉइंट है वहां से जो डायगोनल होता है, सपोज ये आर बार है, that R bar is equal to, हम ऐसे लिख सकते हैं अगर हम इस फॉर्मेट में लिखे तो O P bar, O P bar is equal to, O P bar is equal to O M bar plus O N bar, O M bar plus O N bar, इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब ओ पी क्या है, देखो ओ पी को हमने आर किया है, R bar is equal to O M, O M क्या है T one A bar, T one A bar plus ये ओ एन क्या है T two B bar, क्या लाना था देखो, such that R bar is equal to T one A bar plus T two B bar. देखो आ चुका है, आपको जो प्रूफ करने के लिए कहा गया था ओनली इफ पार्ट में वो आ चुका है। ओनली इफ पार्ट मतलब क्या, if and only if there exist in unique scalars, जो टी वन और टी टू अगर स्केलर है तो सच दैट ये होना चाहिए, तो इसको मैंने ओनली इफ पार्ट में ले लिया। अभी इफ पार्ट, इफ पार्ट क्या है, इसका उल्टा, उल्टा क्या है कि अगर ये है R bar, R bar is equal to T one A bar plus T two B bar है, तो एट दैट टाइम जो वेक्टर आर बार है वो कोप्लेनर होना चाहिए ए बार और बी बार के साथ। मतलब कि ये जो हमारा वेक्टर है यहाँ से, ये जो आर बार है और ये जो ए बार और बी बार है, यहाँ से हम देखेंगे सपोज ये आर बार है, ए बार और बी बार है और ये जो आर बार है, ये तीनों वेक्टर ये एक प्लेन में होना चाहिए, तीनों वेक्टर एक प्लेन में होना चाहिए। तो वो कैसे प्रूव करेंगे, अब वो उसका इफ पार्ट हो गया, इफ पार्ट दूसरा हो गया, ये ओनली इफ पार्ट था, ये एक प्रूफ हो गया। अभी उल्टा कन्वर्स कर रहे हैं कि अगर ये दिया है, okay, if part R bar is equal to T one A bar plus T two B bar. अब इसमें देखो हम लोगों को क्या करना है कि आर बार उल्टा करना है, T one A bar plus T two B bar है। सो हमें बताना है कि ये वेक्टर आर बार जो है कोप्लेनर है ए बार और बी बार के साथ। तो देखो कोई भी जो दो वेक्टर है ए बार और बी बार वेक्टर है वो नॉन कोलिनियर दिया हुआ है यहाँ से, तो ये दोनों कोई भी दो वेक्टर कोप्लेनर होते हैं, जब तीसरा वेक्टर आता है तब देखना पड़ता है कि वो कोप्लेनर है कि नहीं। सो यहाँ पर हम देंगे A bar and B bar are coplanar vector, ये दोनों कोप्लेनर है, कोप्लेनर वेक्टर्स। अगर ए बार कोप्लेनर है बी बार के साथ, तो ए बार के साथ अगर कोई स्केलर आता है टी वन ए बार और बी बार के साथ कोई स्केलर आता है टी टू बी बार, तो वो भी क्या हो जाएगा, कोप्लेनर हो जाएगा, कोप्लेनर हो जाएगा। ओके, उसके साथ अगर कोई स्केलर आता है तो वो भी कोप्लेनर हो जाएगा। तो T one A bar plus and T two B bar are also coplanar. तो अब इससे क्या होगा, अगर इन दोनों को प्लस करते टी वन ए बार और टी टू बी बार, इनको प्लस किए करेंगे तो एक तीसरा वेक्टर आया, और ये क्या था T one A bar plus T two B bar, ये आर बार है। तो ये T one A bar plus T two B bar है, वो ओरिजिनल जो ए बार और बी बार थे उसके साथ भी कोप्लेनर हो जाएगा, कोप्लेनर वेक्टर्स। ओके, यहाँ पर वेक्टर्स मतलब क्या है, देखो A bar B bar, A bar और बी बार अगर एक ही प्लेन में है, उनके साथ कोई स्केलर आ जाएगा तो भी वो एक प्लेन में रहेगा, और उनको अगर ऐड करेंगे तो भी वो कोप्लेनर ही रहेगा ए बार बी बार के साथ। अभी जो T one A bar plus T two B bar था वो था क्या, आर बार दिया है, तो यहाँ पर इसको आर बार लिख देंगे, ए बार और B bar are coplanar vectors. ये क्या था, इफ पार्ट था। मतलब क्या था देखो एक्चुअल में क्या था कि ए बार और B bar non collinear vectors है, उसका यूज करके हमने ये निकाला only if R bar is equal to T one A bar plus T two B bar, तो वो आ चुका है। अब उल्टा करने का, ओनली इफ के बाद इफ पार्ट, कि अगर ये दिया है R bar is equal to T one A bar plus T two B bar दिया है, तो आप बताओ कि ये जो आर बार है और A bar B bar coplanar भी होंगे। यहाँ पर दिया देखो a vector R bar is coplanar with A bar and B bar if, तो इसको हम इफ पार्ट बोल रहे हैं। इफ पार्ट कैसे आया समझ में आया?
तो हमने ये जो रिलेशन दिया था उसमें ए बार और बी बार कोप्लेनर है, तो ये दोनों कोप्लेनर होगा, तो इनको प्लस करने के बाद जो आएगा वो ए बार बी बार के साथ कोप्लेनर होगा, इसलिए ये तीनों कोप्लेनर। एक पार्ट हो गया। अभी इसके अंदर और एक है तीसरा part, if and only if there exist unique scalars T one and T two. मतलब ये जो T one and T two है, ये दोनों जो स्केलर है यहाँ पर, ये यूनिक होना चाहिए। यहाँ पर जो टी वन टी टू आ रहा है ये यूनिक स्केलर होना चाहिए। यूनिक स्केलर मतलब कि उसकी अगर कोई दूसरी, उसकी जगह पर दूसरी वैल्यू आती है तो वो इतना ही सेम ही होना चाहिए उसको। तो चलो उसके लिए करते हैं, हम इसको लिखते हैं यूनिकनेस, यूनिकनेस, यूनिकनेस। अब यूनिकनेस में क्या करेंगे, R bar is equal to T one A bar plus T two B bar, इस तरह से है समझो। अभी समझो कि टी वन और टी टू जो दोनों स्केलर थे, यहाँ पर टी वन और टी टू जो दोनों स्केलर है उसकी जगह दूसरा कोई स्केलर आता है। Let R bar is equal to T one की जगह कोई एस वन आ रहा है और टी टू की जगह कोई एस टू आ रहा है, दूसरा स्केलर आ रहा है, तो क्या उसका वैल्यू सेम होगा? एस वन की वैल्यू टी वन को सेम होगी, क्या एस टू की वैल्यू टी टू को सेम होगी, या उसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी? तो ये हमें देखना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों को कंपेयर करते हैं। देखो ये आर बार आर बार है, ये इक्वेशन वन है, इक्वेशन टू है। सपोज ना मैं वन में से टू को माइनस करता हूँ, सब्ट्रैक्ट टू फ्रॉम वन, तो क्या मिलेगा हमको? <clears throat> देखो टू फ्रॉम वन, वन में से two, R bar minus R bar zero bar is equal to T one minus S one A bar plus T two minus S two और बी बार, इस तरह से मिल गया। हमने क्या किया, सब्ट्रैक्ट किया। यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है क्या, एक मिनट, अच्छा यहाँ लाइट आ रहा है ना, यहाँ पर क्या है देखो T one A bar and T two B bar, यहाँ लाइट आ रहा है। So T one A bar and T two B bar are also coplanar vector, ये ऐसे दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, इन दोनों को माइनस किया, तो इसमें से ये माइनस हुआ, इसमें से ये माइनस हुआ, ए बार कॉमन आया, बी बार कॉमन आया। अब ये जो जीरो बार है, ओके एकदम ध्यान से देखना, ओके ये जो जीरो बार है इसको हम लिख सकते हैं जीरो, जीरो बार को हम ऐसे लिख सकते हैं zero into A bar plus zero into B bar, तो क्या जीरो बार ही हो जाएगा पूरा मिला के। कंपेयर करने के लिए लिख रहे हैं हम लोग, हाँ, T one minus S one A bar plus T two minus S two B bar. अब कंपेयर करो, देखो जीरो बार को हमने zero into A bar plus zero into B bar समझने के लिए किया, तो ए बार के साथ जो है वो जीरो हो जाएगा, ए बार के साथ जीरो है, और ये बी बार के साथ जो है वो भी जीरो हो जाएगा। तो आपको ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ डायरेक्ट करेंगे यहाँ से ए बार के साथ ये जो वैल्यू है कोएफिशिएंट यहाँ जीरो है, इसलिए ये जीरो हो जाएगा। T one minus S one is equal to zero, and ये जो टी टू है, T two minus S two है, ये बी बार के साथ है, वो भी जीरो हो जाएगा। So T one minus S one उस तरफ गया तो एस वन, एंड ये स्केलर है इसलिए बार नहीं दे रहे हैं, T two is equal to ये टी टू है is equal to minus S two आ गया तो एस टू। इसका मतलब टी वन के बदले अगर एस वन कर देते हैं तो भी वो इक्वल ही आएगा, टी टू के बदले एस टू करते तो वो इक्वल ही आएगा। Therefore If there exist unique scalars T1 and T2, therefore uniqueness, uniqueness exists, okay, exist. समझ में आ गया? बस इतना यूनिकनेस एक बार चेक करना था। ये यूनिक पूछा था कि T1 और T2 के बदले अगर कोई दूसरे स्केलर्स आते S1 S2 तो भी वही चीज़ें रहेंगी कि नहीं। और if and only if part, तो ओनली if में क्या था, अगर ए बार और B bar non collinear vector है तो ये ला के दिखाओ, तो ला दिया। और इफ पार्ट था कि अगर उल्टा कन्वर्स, अगर ये दिया है तो यहाँ पर बोला ना कोप्लेनर है और vector R bar is a coplanar vector, तो इससे हमने वो भी प्रूफ करके दिखाया। काफ़ी सिंपल चीज़ें हैं, बट तीन सेक्शन है समझना यहाँ पर। ये जो थियरम है, पहला ओनली if का है, सीधा सीधा प्रूफ है, ये दिया है तो ये लाना है। दूसरा ये दिया है तो कोप्लेनर लाना है। तीसरा ये जो T1 और T2 जो यूनिक स्केलर्स है, इसके लिए हम T1 T2 की जगह पर दूसरा कुछ S1 S2 रख के भी चेक करेंगे, उसकी वैल्यू इक्वल ला के दिखाएंगे और बोलेंगे यूनिकनेस एग्जिस्ट। चलो इसको कॉपी कर लो, आगे बढ़ते हैं। अब आ गए हम लोग थर्ड थियरम के ऊपर। अब ये जो थर्ड थियरम है, three vectors A bar B bar and C bar are coplanar if and only if. फिर से देखो इफ एंड ओनली इफ आ रहा है, काफी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना है। यहाँ पर इफ पार्ट आएगा और ओनली इफ पार्ट, दो पार्ट में करना है, कन्वर्स करना है हर बार की तरह। There exist non zero linear combination X A bar plus Y B bar plus Z C bar equal zero with, ये काफी इंपॉर्टेंट कंडीशन आगे दी है कि जो एक्स वाई जेड है that should not be equal to zero comma zero comma zero, मतलब एक्स वाई जेड की जो वैल्यूज है, जो स्केलर्स है यहाँ पर A bar B bar C bar के साथ जो स्केलर यूज हुआ है एक्स वाई जेड, वो तीनों की वैल्यू एक साथ जीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि तीनों की वैल्यू एक ही बार में जीरो नहीं होना चाहिए। ओके, अगर कोई एक जीरो होता है जेड या वाई या एक्स, कोई एक जीरो होगा एट अ टाइम तो चलेगा, दो जीरो होगा चलेगा, तीनों जीरो। तो ये जो क्वेश्चन थियरम है ये अप्रॉक्स 2014 मार्च में पूछा गया था और जुलाई 2018 में पूछा गया था। ओके, अप्रॉक्स थ्री मार्क के लिए पूछे जाते हैं ऐसे थियरम्स। और जब भी इफ एंड ओनली इफ आएगा तो याद रखना दो पार्ट में करना, एक ओनली इफ पार्ट पहले करेंगे, प्रूफ के अंदर हम सबसे पहले क्या करेंगे ओनली इफ पार्ट, और ओनली इफ होने के बाद हम इफ पार्ट करेंगे। अब ओनली इफ क्या होता है कि जो स्टार्टिंग में कंडीशन दी है थ्री वेक्टर्स, थ्री वेक्टर, देखो स्टार्टिंग की जो कंडीशन है three vectors A bar B bar and C bar are coplanar, तो ये जो स्टार्टिंग की कंडीशन है, अगर ये है ओनली इफ में क्या करेंगे, अगर जो दिया हुआ ये कंडीशन है तो इसके बाद ये जो प्रूफ करने दिया ये एग्जिस्ट होना चाहिए, तो इसको हम बोलते हैं ओनली इफ. इफ पार्ट क्या होता है, उल्टा जो आंसर में दिया है लाना, ये ये कंसिडर करना है क्वेश्चन में, इसको आंसर को क्वेश्चन लेना स्टार्टिंग में और प्रूफ करके यहाँ जो स्टार्टिंग में पूछा वो लास्ट में आना चाहिए। Three vectors A bar B bar and C bar are coplanar, वो लास्ट में आना चाहिए, बस इस तरह से करना है। अब यहाँ पर थ्री वेक्टर्स है A bar B bar C bar, ये कोप्लेनर दिए हुए हैं, तो देखो अभी कोप्लेनर का कंडी, कंडीशन मैंने आपको बताया था <clears throat> एक वेक्टर ये है सपोज, ये दूसरा वेक्टर है, ये तीसरा वेक्टर है, तीन वेक्टर है, तो तीन वेक्टर इस तरह से, तीनों नॉन कोलिनियर है। देखो तीनों नॉन कोलिनियर है। ऊपर क्वेश्चन में क्या दिया है, नॉन कोलिनियर वगैरह कुछ दिया है नहीं, नॉन जीरो लीनियर कॉम्बिनेशन, यानी तीनों नॉन जीरो होना चाहिए, यानी कि तीनों जीरो नहीं होना चाहिए। ये यहाँ पर जो दिया, ये तीन कोप्लेनर वेक्टर है, ऐसे यहाँ दिया है A bar B bar C bar. Suppose ये ए बार बी बार और सी बार तीन वेक्टर से तीनों कोप्लेनर दिया हुआ है, एक ही प्लेन में है। अब हो सकता है कि ये तीनों कोई भी कोलिनियर नहीं हो, <clears throat> तीनों के अंदर कोई कोलिनियर नहीं है, मतलब कोई एक ही लाइन में तीनों नहीं है। हो सकता है इसमें से दो वेक्टर जो ये है ये कोलिनियर हो, ग्रीन और ब्लैक वाले देखो एक ही लाइन में कोई दो वेक्टर कोलिनियर है, हो सकता है एक भी कोलिनियर नहीं हो। तो दो केस यहाँ पर बन रहे हैं, तो इसको हम दो केस में करेंगे। तो पहला केस क्या लेता हूँ, देखो केस वन और केस टू, दो केस करेंगे। क्या होगा कि suppose any two vectors are collinear, कोई दो वेक्टर क्या है, कोलिनियर है। याद रखो कि मैंने क्या बताया कि तीन वेक्टर अगर कोप्लेनर है, तीन वेक्टर इस तरह से एक ही प्लेन के अंदर है, तो हो सकता है तीनों में से कोई भी दो जो है कोलिनियर ना हो, कोई भी दो एक भी लाइन में नहीं है, तीनों अलग अलग है, नॉन कोलिनियर। या हो सकता है दूसरा केस कि कोई दो वेक्टर जो ये ग्रीन और ब्लैक है, देखो ये एक के ऊपर एक है इस तरह से, सब सपोज ऐसे एक के लाइन में ही है, कोलिनियर है। तो पहला केस लेते हैं कोई दो वेक्टर अगर कोलिनियर है, तो अगर समझो कोई दो वेक्टर है, any two vectors are collinear, so let A bar and B bar, let A bar and B bar are collinear vector. अगर कोई भी दो वेक्टर्स कोलिनियर होता है तो उसका लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो आता है। जैसे कि या तो ऐसे लिखते हैं A bar is equal to T into B bar, दोनों वेक्टर एक दूसरे के स्केलर मल्टीपल होते हैं, ऐसा लिख सकते हैं। या तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं कि इसको ऐसे लिख सकते हैं कि जैसे ए बार है और बी बार है, यहाँ पर देखो ए बार और बी बार के साथ एक्स और वाई चाहिए, तो हम क्या करते हैं ए बार के साथ एक्स दे देते, बी बार के साथ वाई देते और प्लस ये जीरो बार आएगा। ओके, कैसे आ गया कि अगर कोई कोलिनियर वेक्टर्स होते हैं तो उसका लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो होता है, ऐसा हमने देखा हुआ पहले ही। ओके, तो कोई भी दो वेक्टर है अगर कोलिनियर है तो जीरो आ गया। अब यहाँ पर लाना क्या था, X A bar plus Y B bar plus Z C bar equal to zero. तो हमारे पास तीन वेक्टर थे, तीनों में से दो कोलिनियर थे, तीसरा कोलिनियर नहीं था। तो हम यहाँ पर ऐसे कंसिडर कर सकते हैं कि X A bar Y B bar plus, अब यहाँ पर सी बार नहीं है तो जीरो सी बार ले सकते हैं यहाँ पर। ओके, सो आ गया नॉन जीरो लीनियर कॉम्बिनेशन, ये आ गया। ओके, यहाँ पर where वेयर ये जो एक्स वाई जेड है, एक्स वाई जेड आना चाहिए था, वो क्या आ गया, एक्स वाई जेड यहाँ पर इस तरह से इक्विवेलेंट कर दो, एक्स वाई जेड, तो एक्स की जगह पर तो सपोज एक्स आया और वाई की जगह पर वाई आया और जहाँ जेड आना चाहिए था वहाँ जीरो आ गया। सो तीनों जीरो हुए क्या, तीनों जीरो हुए, एक्स वाई जेड जीरो नहीं होना चाहिए, तीनों नहीं हुए, और ये लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में भी आ गया। ये कब है, जब कोई दो वेक्टर कोलिनियर होते हैं। अभी केस टू कर दे, केस वन था, case two, no vector, no vector is collinear, तीनों में से कोई भी वेक्टर जो है कोलिनियर नहीं है, तीनों में से कोई भी वेक्टर कोलिनियर नहीं है। इसको हाईलाइट कर देता हूं मैं, केस वन एंड केस टू, कोई भी वेक्टर कोलिनियर नहीं है। तो जब भी कोई थ्री वेक्टर्स होते हैं, देखो A bar B bar C bar, अगर कोप्लेनर होते हैं, अब भी पिछले थियरम में हमने देखा था कि ए बार था, बी बार था और आर बार था। क्या था कि ए बार के साथ टी वन था, बी बार के साथ टी टू था, लीनियर कॉम्बिनेशन में ये तीनों को हमने कोप्लेनर लाया था कि जो ए बार बी बार और आर बार कोप्लेनर होते हैं। तो कोप्लेनर जब भी होंगे तो ये रिलेशन होता है, है ना। तो अगर A bar, A bar B bar C bar coplanar है, सो यहाँ पर देखो नो वेक्टर is collinear, ये हाईलाइट है, यहाँ पर any two vectors are collinear. So A bar B bar and C bar are coplanar, ये तीनों जो वेक्टर है कोप्लेनर है। जब भी कोई तीन वेक्टर कोप्लेनर होते हैं तो उसमें से कोई एक ले लो, जैसे सी बार, ये क्या होगा, ए बार और बी बार का लीनियर कॉम्बिनेशन होगा। अब यहाँ ए बार और बी बार के लिए मुझे एक्स और वाई है ना, तो मैं x into A bar plus y into B bar लेता हूँ। तो कभी भी याद रखो कोई भी तीन वेक्टर कोप्लेनर होते हैं तो अभी जो थियरम नंबर टू था वहां से हमने सीखा था कि ए बार और बी बार अगर आर बार के साथ कोप्लेनर है तो ये रिलेशन आता है, तो हमने वहां से लाया फ्रॉम थियरम नंबर टू। <clears throat> अब समझो ये एक्स ए बार है प्लस वाई बी बार है, ये सी बार वेक्टर अगर यहाँ पर आता है तो माइनस सी बार हो गया, हो गया। और इसके साथ जो जेड है वो जेड, जेड नहीं है कुछ तो मतलब वन है, है ना, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है। और यहाँ पर सी बार वहाँ चला गया तो सी बार है उसके साथ कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ जीरो रह गया उसको इस तरफ दिखाते हैं जीरो वेक्टर। अब ये भी देखो इसी फॉर्म में है, X A bar plus Y B bar plus Z C bar equal zero. तो यहाँ पर आप लिख सकते हो where X comma Y comma Z, जो X comma Y comma Z होते हैं, एक्स की जगह एक्स आ रहा है, वाई की जगह वाई आ रहा है, और जो जेड है जेड की जगह क्या आ रहा है, माइनस वन। समझ में आ रहा है? तो हमें प्रूफ क्या करना था, नॉट एट ऑल जीरो, एक साथ तीनों एक्स वाई जेड जीरो नहीं होना चाहिए, तो नहीं आ रहा है। यहाँ पर हमें three vectors A bar B bar C bar coplanar दिए थे, अगर तीनों वेक्टर कोप्लेनर है स्टार्टिंग में तो ये रिलेशन आता है, तो वो हमने रिलेशन ला के दिखाया। A bar B bar C bar अगर कोप्लेनर है तो पहले केस में अगर कोई दो वेक्टर कोलिनियर होंगे तो X A bar plus Y B bar plus zero C bar ये रिलेशन आएगा, वो इससे ही मैच हो रहा है जहां जेड की वैल्यू जो है, जेड की वैल्यू जीरो है। अगर एक भी वेक्टर कोलिनियर नहीं होगा, नो वेक्टर is collinear, तो A bar B bar C bar already coplanar दिया हुआ है, इन तीनों का ये रिलेशन आएगा।
सी बार को उस तरफ लेके गए तो माइनस सी बार हुआ, उसके साथ कुछ नहीं है तो वन है, और इक्वल के इस तरफ कुछ नहीं है तो जीरो उस तरफ लिख दिए। एक्स की जगह एक्स है, वाई की जगह वाई है, जेड की जगह माइनस वन है। सो हमें यही लाना था कि तीनों एक साथ जीरो नहीं होना चाहिए, वो प्रूफ हो गया। ये क्या था, ओनली इफ पार्ट. अब इसका उल्टा, उल्टा क्या होता है, इफ पार्ट. इफ पार्ट ध्यान से देखना, ओनली इफ में हमने क्या किया था, दो केस लिया था। ओनली इफ के अंदर दो केस था, अभी इफ के अंदर एक ही केस रहेगा, उल्टा रहेगा। उल्टा क्या है कि X A bar, X A bar plus Y B bar plus Z C bar, converse बोलते हैं इसको। अगर ये दिया है, यानी जो आंसर लाना था ना उसको आप क्वेश्चन में ले लेंगे, और क्या दिया था क्वेश्चन में, three vectors A bar B bar and C bar are coplanar, उसको आंसर मिलाएंगे कि A bar B bar C bar जो है कोप्लेनर होगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सपोज मैं जो जेड सी बार है उसको यहीं रखूं और ये दोनों को उस तरफ ले जाऊं, ये एक्स ए बार को वहां ले जाऊं तो minus X A bar, Y B bar वहां गया तो माइनस वाई बी बार। फिर इस सी बार को अगर अकेले कर दूं, यानी जेड से डिवाइड कर देता हूँ थ्रू आउट, तो minus X upon Z A bar minus Y upon Z B bar. So होगा क्या, यहाँ पर फिर से लीनियर कॉम्बिनेशन आ गया, देखो लीनियर कॉम्बिनेशन आ गया। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, C bar is equal to minus X upon Z A bar plus, और ये जो माइनस है इसके साथ अंदर लिख दो, है ना, यहाँ पर। अब इसको चाहिए तो नाम दे सकते हो, C bar is equal to T one A bar plus T two B bar, where जो टी वन है, where T one, T one को क्या ले रहे हैं हम लोग, minus X upon Z, and T two को नाम देना, जो ये टी टू है माइनस वाई अपॉन जेड। इस तरह से हमने इसको रिप्लेस किया। सो, आपको क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर कि ये जो सी बार है ये T one A bar plus T two B B bar है। तो जो थियरम टू था वहां क्या था कि जब भी को ऐसा होगा तब वो कोप्लेनर होगा, या जब भी A bar B bar C bar coplanar है तभी ये रिलेशन आता है C bar is equal to X A bar plus Y B bar. Okay, तो आप यहाँ पर टी एक्स और वाई जेड ऑलरेडी था इसलिए मैंने T one T two use किया है। तो अगर ये रिलेशन दिया है तो ये आ गया, मतलब therefore A bar B bar and C bar are coplanar, क्योंकि अगर ये कोप्लेनर होगा तभी ये होता है, तो जब ये रिलेशन आएगा तभी कोप्लेनर होगा, है ना। सेकेंड वाले थियरम में हमने देखा था, जैसे यहाँ देखो A bar B bar C bar coplanar है, तो जब तीनों कोप्लेनर है तो उसको हम ये रिलेशन लिख रहे हैं लीनियर कॉम्बिनेशन, इसमें से कोई एक लिया सी बार, वो क्या होगा ए बार और बी बार का linear combination with scalar multiple. तो वैसे ही अगर ऐसे ही आ रहा है कि ए बार और बी बार के साथ स्केलर मल्टीपल है और तीसरा वेक्टर उसके लीनियर कॉम्बिनेशन में, इसका मतलब ये तीनों कोप्लेनर है। तो हमने उल्टा भी किया, अगर ओनली इफ पार्ट है तो इसमें कोप्लेनर दिया है, ये तीनों कोप्लेनर दिया है, तो हम ये कॉम्बिनेशन जो है वो लेके आए, और इफ पार्ट में क्या किया, जो आंसर था वो लिखा और फिर कोप्लेनर लेके आए। तो कोई थियरम करना है फिर उसका कन्वर्स भी करना है जब इफ एंड ओनली इफ दिया होगा। तो मेन कंडीशन क्या थी यहाँ पर, एक्स वाई जेड तीनों एक साथ जीरो नहीं होना चाहिए, तो वो जब ओनली इफ पार्ट था तो तीनों हम दिखा रहे हैं कि तीनों एक साथ जीरो नहीं आ रहा है। ओके, तो ये कॉपी कर लो, चलो इसके आगे देखते हैं।
आगे करते हैं, अभी थियरम वन टू थ्री हम कर चुके हैं, थियरम फोर जो है उसको स्किप कर रहा हूँ मैं, ओके, वो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ओके, आप उसको सेल्फ स्टडी में भी ले सकते हो। अभी जो थियरम नंबर फाइव है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में। Section formula for internal division, जो थियरम है आपको यहाँ दिख रहा होगा डिस्प्ले में, यहाँ पर R bar is equal to M B bar, M B bar plus N A bar upon M plus N, ये होता है, ये हमें प्रूफ करना है section formula for internal division. यहीं पर section formula for external division होगा, वो थियरम सिक्स में करोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, प्लस की जगह माइनस आ जाएगा। क्वेश्चन यहाँ मैच कर लो, क्वेश्चन क्या है देख लो, थियरम क्या है, अगर आएगा तो इस तरह से नहीं लिख के आएगा कि ये सेक्शन फॉर्मूला है, इंटरनल डिवीजन है, जैसे मैंने हेडिंग डाला इस तरह से लिखा हुआ नहीं रहेगा, आपके सामने एक जो है इस तरह से लिखा हुआ रहेगा, let A bar and B bar be any two point in the space and R bar be a point on the, मतलब आर आर बार है, line segment A B, dividing it internally in the ratio M is to N. Page number 152 पे पहले थियरम अच्छे से पढ़ लो, देन दिस विल फॉलो, तब ये फॉर्मूला आएगा। मतलब बोलने का मतलब क्या है कि ए और बी कोई दो पॉइंट है, ध्यान से देखो, ए और बी कोई सेगमेंट है, सेगमेंट जो है ए और बी पॉइंट को जोड़ने के बाद सेगमेंट बना है। ये जो पॉइंट ए है उसका पोजीशन वेक्टर ए बार है, बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर बी बार है। यहाँ पर कोई एक पॉइंट are है जो इसको ए बी सेगमेंट को इंटरनली डिवाइड कर रहा है एंड इसका जो पोजीशन वेक्टर है स्मॉल आर बार है, और ये जो पॉइंट are है वो एम इज टू एन इस रेशियो में इसको डिवाइड करता है, एम इज टू एन इस रेशियो में। अब हमें प्रूफ करना है कि ये कैसे आएगा, ठीक है। सो कैसे प्रूफ करेंगे, सपोज मान लो कि ये जो ए और बी है विद रिस्पेक्ट टू, यहाँ समझो कोई ओरिजिन है, उसके रिस्पेक्ट से अगर हम ज्वाइन करते हैं, ओके, कभी भी थियरम वगैरह करते हो तो प्रूफ के लिए डायग्राम वगैरह बना देने का, ठीक है, इस तरह से। और ये जो आर का जो पॉइंट है इसको भी कर दो, ये आर बार है, ठीक है, यहाँ से ये एम है और यहाँ से ये एन है, इस तरह से है समझो। तो कैसे होगा देखो, इसको प्रूफ करते हैं, प्रूफ ये फॉर्मूला हमें लाना है, ये पूरा क्वेश्चन जो था उसको इंटरप्रेट करके मैंने ये डायग्राम बना दिया है। अब इस डायग्राम के बेसिस पे हम लाएंगे। सबसे पहले देखो यहाँ ए आर और आर बी इसका रेशियो दिया है, ए आर और आर बी इसका रेशियो दिया हुआ है, A R, A R R B. A R अगर एम है सो आर बी क्या है देखो, आर बी एन है, okay. A R is equal to A R upon R B is equal to M upon N, A R upon R B M upon N, ये दिया हुआ है। इस जो पॉइंट आर है वो सेगमेंट ए बी को एम इज टू एन, अगर ये एम है तो ये एन है, इस रेशियो में डिवाइड करता है, ऐसा दिया हुआ है। तो A R upon R B को मैंने ये लिख दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, N A R N into A R is equal to M into R B, ये सेम हो गया।
यानी कि ये सेम हो गया। अभी ध्यान से देखना, ये सेम हो गया। अब अगर बात करेंगे कि ए आर वेक्टर की बात करेंगे, ये जो ए आर वेक्टर है, और अगर मैं आर बी वेक्टर बोलूं, A R and R B bar, A R bar and R B bar, ध्यान से देखो ए आर बार और आर बी बार दोनों का डायरेक्शन सेम है। A R bar and R B bar have same direction, same direction. और ए आर के साथ जो एन है और आर बी के साथ एम है, ये जो मैग्नीट्यूड है एन इंटू ए आर और एम इंटू आर बी, ये भी सेम है। और ये ए आर और आर बी दोनों का डायरेक्शन भी सेम है। देयरफॉर यहाँ जो एन है, ये जो ए आर है, इसका वेक्टर फॉर्म ले लेंगे, क्योंकि देखो मैग्नीट्यूड भी सेम है और डायरेक्शन भी सेम है। तो एन के साथ जो ए आर था ए आर बार हो गया, और एम के साथ आर बी है वो आर बी बार हो गया। ए आर और आर बी दोनों का सेम डायरेक्शन है, दोनों का डायरेक्शन सेम है, दोनों का एन और एम के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद मैग्नीट्यूड सेम आ रहा है, तो ये हमने कर दिया। अब देखो क्यों ऐसे किया पता चल रहा है ना। देखो कोई दो वेक्टर कब इक्वल होता है, सपोज ए बी बार और सी डी बार दोनों इक्वल वेक्टर कब होगा, जब दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो और दोनों का डायरेक्शन सेम हो। ओके, यहाँ दोनों का ए बी और सी डी सेम होना चाहिए और ए बी और सी डी एक ही डायरेक्शन में होना चाहिए। तो वैसे ही हुआ, देखो ए आर और आर बी दो वेक्टर है, ए आर और आर बी दोनों वेक्टर, ए आर तो ये डायरेक्शन है, आर बी ये भी एक डायरेक्शन, दोनों कोलिनियर है, दोनों का डायरेक्शन सेम है, सेम डायरेक्शन है। और दोनों जो ए आर और आर बी है, इसमें एन मल्टीप्लाई करने के बाद इसमें एम मल्टीप्लाई करने के बाद इक्वल आ रहे हैं, तो इसलिए इन दोनों का डायरेक्शन सेम होने की वजह से मैंने इस तरह से लिख दिया। अब देखो ये जो पॉइंट ए है इसका with respect to O origin position vector A bar है, पॉइंट बी का जो पोजीशन वेक्टर ओ के रेस्पेक्ट से बी बार है और आर का पोजीशन वेक्टर आर बार है। सो, इसको हम कैसे करेंगे, देयरफॉर एन इंटू, देखो ए आर बार है, ए आर बार को हम ऐसे लिखेंगे, कभी भी याद रखो कि जैसे ए बी बार होता है ना, तो पहले जो दूसरा बी है उसका पोजीशन वेक्टर लेते हैं, फिर माइनस, फिर पहले वाले का पोजीशन वेक्टर लेते हैं। इस तरह से किसी वेक्टर को पोजीशन वेक्टर के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ए आर बार है तो पहले आर लोगे, आर बार माइनस फिर ए बार करोगे, फिर इस तरह से एम, आर बी बार है तो पहले बी बार करोगे, फिर माइनस आर बार करोगे, ये रिलेशन आ गया। अच्छा इसको मैं रफ कर देता हूँ, समझाने के लिए था ये। अब देखो ये एन और एम का मल्टीप्लाई करो अंदर, एन का दोनों में करो, N into R bar minus N into A bar, यहाँ पर M into B bar minus M into R bar, इस तरह से। अब इसके बाद देखो क्या करना चाहिए, जो आर बार वाले टर्म है ना उसको एक साथ लाओ, जैसे यहाँ एन आर बार है, ये माइनस एम आर बार है, उसको इस तरफ लाओ। ओके, तो ये प्लस एम आर बार हो गया। यहाँ पर देखो एम बी बार है, ये माइनस एन ए बार उस तरफ गया तो प्लस एन ए बार हो गया। इस तरह से कॉमन ले लो, आर बार कॉमन लेते तो यहाँ एन प्लस एम बचेगा, तो हम एम प्लस एन लिखो या एन प्लस एम लिखो चलेगा, आर बार हो गया। और यहाँ से देखो कॉमन कुछ नहीं है, ये ऐसे ही रख दो, M B bar plus N A bar, इस तरह से हो गया। अब देखो R bar is equal to क्या हो जाएगा, M B bar plus N A bar.
अपॉन जो इंटू है ना ये यहाँ गया तो अपॉन हो गया एम प्लस एन। क्या लाना था चेक करो, क्वेश्चन में चेक करो, R bar is equal to M B bar plus N A bar upon M plus N, ये लाना हुआ है, ठीक है। तो ये आ चुका है R bar is equal to M B bar plus N A bar upon M plus N, ये एम प्लस एन इस तरह से आ गया है। ये क्या है, section formula for internal division, internal division के लिए सेक्शन फॉर्मूला है। अब थियरम नंबर सिक्स इसी तरह से है, जो section formula for external division है, इसको कॉपी कर लो, वो भी मैं आपको बताता हूँ। अगला जो थियरम है बिल्कुल फिफ्थ के जैसा ही है, theorem six, section formula for external division. यहाँ पर R bar is equal to, जो एम बी बार के साथ माइनस है ना, वहाँ प्लस था वहाँ माइनस कर दो, यहाँ एम प्लस एन था माइनस कर दो, इंटरनल में प्लस होता है, एक्सटर्नल माइनस। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले डायग्राम बनाते, ये ए है और ये बी है, इसका पोजीशन वेक्टर ए बार, इसका position vector B bar, point A point B with respect to कोई एक ओरिजिन है, समझो ये ओरिजिन है, दिस इज ओरिजिन ओ, ये जो बी है इसको भी ज्वाइन करो, ओके, इस तरह से है। अब सपोज कोई एक पॉइंट है, थियरम क्या कहता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन डिस्प्ले में, थियरम ये कहता है कि जो पॉइंट ए और बी को मिला के जो सेगमेंट ए बी बना रहे हैं, इसको अगर कोई तीसरा जो पॉइंट है सी, सपोज यहाँ पर एक कोई पॉइंट है, यहाँ पर this is a point C जिसका पोजीशन वेक्टर है सी बार, ओके, या तो हम आर ले रहे हैं ना, सो आर लेते, there is a other point R whose position vector is R bar. ये जो पॉइंट है वो इस सेगमेंट ए बी को बाहर से डिवाइड कर रहा है, एक्सटर्नल डिवाइड कर रहा है, तो इसका जो पोजीशन वेक्टर आर बार इस विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन आया, और कौन से रेशियो में कर रहा है, जैसे ए, ये जो आर बार है, सो ए आर जो है ना पूरा, वो पूरा एम है समझो, पूरा M, A R is M और आर बी इज एन, यहाँ से यहाँ तक एन है समझो, यानी पूरा ये जो पॉइंट आर है वो ए से आर का डिस्टेंस एम है और बी से आर का डिस्टेंस एन, इस रेशियो में कर रहा है। तो अब कैसे करेंगे देखो, प्रूफ यहाँ से करते, प्रूफ पॉइंट आर इस तरह से लिखना चाहिए, पॉइंट आर डिवाइड्स, इसके पहले भी लिखना था, seg A B externally in the ratio, theorem five में भी ये लिख देना लाइन, यहाँ वहां पर इंटरनली लिखना है, in the ratio M is to N, यानी क्या, जो पॉइंट आर है तो ए आर और B R, A R upon B R लेना, A R upon B R, ध्यान से देखो ए से आर फिर बी से आर, वो क्या हो गया M upon N, therefore cross multiply करो, N into A R, N into A R is equal to M into B R, अब वेक्टर नहीं है, मैग्नीट्यूड है सिर्फ। ओके, ये हो गया। अब देखो यहाँ पर ये जो ए आर है, ए से लेके आर का डायरेक्शन ये है और बी से आर का डायरेक्शन ये है। सो ए आर बार और बी आर बार दोनों का डायरेक्शन सेम है, तो हम लिखेंगे okay since A R bar and B R bar have same direction, same direction है, देयरफॉर ये जो है N of A R bar ये is equal to M of B R bar same हो गया। अगर कोई दो वेक्टर है उनका मैग्नीट्यूड दोनों का सेम रहे, डायरेक्शन सेम रहे, अब यहाँ पर एन और एम लगाएंगे तो भी यही है, स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे। सो, अब पिछले क्वेश्चन जैसा कर दो इसको फटाफट, ए आर बार तो पहले आर का लेंगे position vector R bar minus A bar, फिर एम, बी आर बार है तो R bar minus B bar, ये हो गया। मल्टीप्लाई करो फटाफट, N into R bar minus N into A bar, M अंदर गया तो M into R bar minus M into B bar, ये हो गया। अब आर बार वाले कंपोनेंट साथ में लाओ, एन आर बार, अब ये एम आर बार इधर आएगा। अभी हमको क्या चाहिए, देखो एम माइनस एन चाहिए ना, एम माइनस एन, तो एम के पास एन को लेके जाते हैं, हम्म? इसको वहां लेके जाते हैं, तो यहाँ पर एम आर बार है, ये एन आर बार वहां गया तो minus N R bar is equal to, यहाँ ऑलरेडी ये माइनस में है N minus N A bar, ये जो माइनस एम बी बार है उसको इस तरफ लाओ तो प्लस में हो गया एम बी बार। अब देखो M into B bar minus N into A bar, यहाँ आर बार कॉमन किया, M minus N, R bar लिया कॉमन। अब ये जो एम माइनस एन है इस तरफ लाओ, ये हो गया M into B bar N into A bar upon, ये एम माइनस एन मल्टीप्लाई था डिवाइड हो गया, is equal to R bar. Finally उसको सही से लिख दो, R bar is equal to, R bar is equal to M B bar minus N A bar, M B bar minus N A bar upon M minus N, और ये आपका प्रूफ हो गया। ओके, जो लाना था। तो इस तरह से थियरम नंबर सिक्स है, फाइव और सिक्स बिल्कुल सेम थे, कोई भी एक आ सकता है, पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में, जो मैंने पहला वीडियो दिया था उसमें आपने देखा था कि सेक्शन फॉर्मूला पूछा गया है कई बार, तो दोनों बहुत आसान है। फिफ्थ आ गया तो सिक्स भी आ जाएगा, सिर्फ इसका नाम बदल जाता है। उसमें कैसे था, ए आर और आर बी था, यहाँ ए आर और बी आर हो गया ना, ए ए आर और बी आर हो गया। ओके, जो पॉइंट are होता है वहां तक लेना होता है नाम, बाकी स्टेप सब कुछ वही है। इसको कॉपी कर लो। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपने देखा मैंने बहुत सारे थियरम वेक्टर चैप्टर के कराए हैं, इसमें अभी और भी कुछ थियरम्स हैं जो वॉल्यूम वाले थियरम्स हैं, कुछ थ्री डी चैप्टर से रिलेटेड थियरम्स हैं, तो वो हम कंटिन्यू करेंगे। ये जो चैप्टर है काफ़ी बड़ा चैप्टर है, अप्रॉक्स बारह मार्क का वेटेज रखता है।
तो अभी यहाँ पर ये वेक्टर का ये पहला पार्ट हो गया समझो थियरम्स का। तो एक पार्ट में और आपको दूंगा जिसके अंदर बचे हुए और जो तीन से चार थियरम है वो करा दूंगा, जिससे ये पूरे चैप्टर के थियरम अच्छे से कवर हो जाएंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पर एक लेक्चर और होने के बाद पूरा मैथ्स वन के सारे थियरम कवर हो जाएंगे। फिर मैथ्स टू के जो चैप्टर है उसमें डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन और डेफिनेट इंटीग्रेशन, उसके मैं एक एक करके सब कराने वाला हूँ थियरम्स। ओके, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करें, वीडियो पसंद आते हैं तो उसे लाइक कर दिया करो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में वेक्टर के अगले थियरम्स के साथ। Bye everyone.